नमस्ते, ओम शांति। आप सब श्रोताओं का आपका स्वागत है आपके ये यूट्यूब चैनल पर, जहां पर आप वरदानों के बारे में ही सुनते हैं और साथ साथ अगर आप देखें नीचे डिस्क्रिप्शन दिया गया है जहां पर आप लिंक पर जाकर के चेकआउट कर सकते हैं योगासन। ये आपके चैनल पे योगासन भी है, चेयर पे बैठ कर एक्सरसाइजेस कैसे करनी है, डिप्रेशन से कैसे निकलना है, साथ साथ आपके रिलेशनशिप्स, अगर आपका डिवोर्स हो रहा हो या किसी का अगर डिप्रेशन में जा रहा हो या ब्रेकअप हो रहा हो, उसके बारे में भी सब कुछ दिया गया है, आप चेकआउट कर सकते हैं नीचे लिंक में। और अब आगे बढ़ते हैं आज के 238वें दिन के ईश्वर वरदान में। परमपिता परमात्मा हमारे मूड को जो फ्लक्चुएट करता है उसको कैसे ठीक करें, उसके बारे में कुछ सुझाव देते हैं। देखें बाबा कहते क्या हैं। बाबा कहते हैं, सदा एक रस संपन्न मूड में रहने वाले, एक रस संपन्न कंप्लीट मूड में रहने वाले, पुरुषार्थी सो प्रालब्धि स्वरूप भव। पुरुषार्थी सो प्रालब्धि, मूड को मेंटेन करने के लिए पुरुषार्थ करना पड़ता है। हम ज़्यादातर लोग जो होते हैं वो बाहर की चीज़ों पर डिपेंड करते हैं अपने मूड को ठीक करने के लिए। मूड ऑफ हुआ, किसी ने आपको कुछ गिफ्ट खरीद दिया, छोटी सी पार्टी के लिए लेके चले गए, आपको आइसक्रीम खिला दिया, आपको कहीं पे डिनर पे ले गए, आपको कहीं लंच खिला दिया, आपके लिए आपको कहीं घूमने के लिए ले गए, वो एक लिमिटेड है। परमात्मा कहते हैं कि अपने मनोस्थिति के अनुसार अपने मूड को आप किसी भी जगह पर, किसी भी स्थान पर, किसी समय भी आप एक रस कर सकते हो, चाहे कोई भी सिचुएशन हो। तो देखें बाबा विस्तार में कैसे कहते हैं। बाबा कहते हैं, बाप दादा वतन से देखते हैं कि कई बच्चों के मूड बहुत बदलते हैं। परमपिता परमात्मा ऊपर वतन से, हम आत्माओं का सच्चा वतन ऊपर है। यहाँ पर हम थोड़ी देर के लिए आए हुए हैं एक्टिंग करने के लिए, लगता है बहुत लंबे समय के लिए आए हुए हैं, लेकिन घर तो लौटना है ना। तो परमात्मा कहते हैं मैं अपने घर से देखता हूँ, वतन से देखता हूँ, कई बच्चों के मूड बहुत बदलते हैं। कभी आश्चर्यवत की मूड, कभी आकर्षण हो जाती है किसी चीज़ से, और कभी आश्चर्य हो जाता है किसी चीज़ से, अरे ये कैसे हो गया, ये कैसे होना होना चाहिए था, ऐसे तो नहीं होना चाहिए था। परमात्मा कहते हैं आश्चर्यवत के मूड, कभी क्वेश्चन मार्क की मूड, ये सही है, परमात्मा का ही ज्ञान है ये। ब्रह्मा कुमारी बोलती है परमात्मा भगवान धरती पर आया हुआ है, लेकिन दिखते तो है नहीं, कैसे हो सकता है? एक बुढ़े और मनुष्य के तन में आया हुआ है, इनके तन में क्यों आया हुआ है? परमात्मा इस सब चीज़ों का आंसर आपको देते हैं। लेकिन इस चीज़ को महसूस करने से, इस शक्ति को महसूस करने के लिए आपको अपने जीवन में परिवर्तन करना बहुत ज़रूरी है। जैसे जैसे परिवर्तन करते जाएंगे, दृढ़ संकल्प बढ़ते जाएगा, शक्ति बढ़ती जाएगी, हर सिचुएशन में संतुष्ट, हर कार्य में संतुष्ट रहेंगे आप। फिर बाबा कहते हैं कभी अटेंशन का झूला और कभी टेंशन का झूला।
तो बाबा कहते हैं मूड कभी टेंशन का, कभी अटेंशन का। तो कभी टेंशन में आते हैं, कभी अटेंशन में आते हैं। हाँ भगवान ने कहा था ऐसे ऐसे नहीं सोचना है, ऐसे नहीं ऐसे बोलना है, ऐसे ऐसे नहीं सुनना है, ऐसे ऐसे करने हैं काम, ये ये चीज़ें करनी है, दिन भर मेडिटेशन में रहना है आपको। अब दिन भर कैसे मेडिटेशन में रहे? उसके लिए आप कर्मयोग सीखते हैं ब्रह्मा कुमारी इसमें कि खाना पकाते हुए, ऑफिस का काम करते हुए, बिजनेस करते हुए, गाड़ी चलाते हुए कैसे परमपिता परमात्मा की याद में चलें और योग करें, मतलब याद में मेडिटेशन में रहें, ताकि वो हमें प्रोटेक्ट कर पाए हर जगह पर, कदम कदम पर भगवान हमारे साथ हो। इसको कहते हैं मेडिटेशन और उसको कहते हैं राजयोग मेडिटेशन, जिसमें आपको चौकड़ी मार के नहीं बैठना है आपको हर जगह पर। तो परमात्मा कहते हैं लेकिन संगम युग प्रारब्ध युग है। अब ये बहुत गुप्त युग है, जैसे कि लीप ईयर होता है, आपको पता होगा कि हर चार साल के बाद में एक वर्ष ऐसा आता है जिसमें कि आपका आपका फरवरी का जो महीना होता है उसमें एक दिन और बढ़ जाता है। तो एक दिन बढ़ना मतलब एक्स्ट्रा टाइम मिल गया। परमात्मा कहते हैं ऐसे ही ये संगम युग का समय है कि चार युग तो पता है हमें, एक हमारा सतयुग, त्रेता, द्वापर, कलयुग, लेकिन एक गुप्त युग है जहाँ पर परमपिता परमात्मा धरती पर आते हैं, जो कि किसी को पता नहीं चलता। बहुत कम आत्माएं होती हैं, बहुत ही कोटों में कोई, करोड़ों में भी कोई आत्माएं होती है जो कि पहचान पाती है परमपिता परमात्मा आ चुका है। कैसे पहचानती है? उनके ज्ञान को फॉलो करके। जो शक्ति मिलती है, जो संतुष्टता मिलती है, उसके द्वारा उनको महसूस होता है कि हाँ, ये ज्ञान किसी मनुष्य का ज्ञान नहीं है, ये साधारण ज्ञान नहीं, ना तो ये गीता में ज्ञान मिलता है, ना ये बाइबल में ज्ञान मिलता है, ना ही कुरान में ये ज्ञान मिलता है। ये ज्ञान बहुत शक्तिशाली है। तब जाके महसूस होता है कि ये सच्ची में परमपिता परमात्मा का ज्ञान है, इस संगम युग में मिल रहा है जो हमें। फिर बाबा कहते हैं जो बाप के गुण वही बच्चों के। तो संगम युगी प्रारब्ध युग है, ना कि पुरुषार्थी। इसलिए जो बाप के गुण वही बच्चों के। जो परमपिता परमात्मा के गुण हैं वो हमारे गुण हैं, लेकिन उनको अगर हम यूज ना करें तो हम व्यर्थ कर्म करते हैं, विकर्म मतलब नेगेटिव सिंस करते हैं, पाप करते हैं, तो जाकर के हम मूड स्विंग में आते हैं। मूड हमारा डगमग रहता है पूरे दिन। अब वो क्या छोटे छोटी बातें हैं जिनके कारण से हमारा मूड ऑफ रहता है, वो हम यहाँ समझते हैं। मूड ऑफ मतलब कहीं ना कहीं पाप क्या है। तो जहाँ बाप है मतलब परमपिता परमात्मा, वहाँ पे बाप पाप नहीं हो सकता। तो बाप है साथ में तो पाप नहीं है, पाप है साथ में तो बाप नहीं है। ये बातें बहुत समझने वाली है। फिर वो कहते हैं यही है संगम युग की प्रारब्ध, कि हम परमपिता परमात्मा की कई हुई बातों में आगे बढ़ते चले। तो सदा एक रस, एक ही संकल्प, एक ही संपन्न मूड में रहो, तब कहेंगे बाप समान, अर्थात प्रारब्धि स्वरूप वाले। तो एक ही संकल्प में रहना, परमपिता परमात्मा की याद में रहना, घृणा की जगह पर आपको सबको समदृष्टि में रहना, वो एक ही समदृष्टि के संकल्प में रहना, ईर्ष्या की जगह पर आप औरों के लिए शुभ भावना, शुभ कामनाएँ करें कि और आगे बढ़ो, और आगे बढ़ो। इस संकल्प में सदा के लिए रहना तो मूड ऑफ़ होगा? नहीं होगा। लेकिन अगर आप फ्लक्चुएट करेंगे अच्छा अच्छा आपका मुँह से तो बोल दिया, लेकिन अंदर से ईर्ष्या हो रही है तो मूड कैसा रहेगा? सोचिएगा इस चीज़ के बारे में। तो परमात्मा कहते हैं, इसलिए ये सारे जो अवगुण हैं, वो आपके नहीं हैं, जो गुण हैं, वो आपके हैं, क्योंकि आप परमात्मा पिता के बच्चे हैं। तो अगर जहाँ अवगुण आते हैं, वहाँ पे मूड ऑफ़ होता है। मूड ऑफ़ होता है तो विकर्म होते हैं, पाप होते हैं, और मूड ऑफ़ होता है, चक्रव्यूह में फंस जाते हैं। तो परमात्मा हमें इसलिए मेडिटेशन सिखाते हैं और इस ज्ञान को हर दिन पढ़ने के लिए कहते हैं, ताकि हमारा जहाँ पर मूड हमारा गलत जगह जा रहा है, गाड़ी अगर गलत डायरेक्शन में जा रही है तो मुरली पढ़ के और मेडिटेशन करके सही दिशा में जाना शुरू करते हैं हम। तो आज का ये ईश्वरीय वरदान और ये सारी बातें अगर आपको अटपटी चटपटी लगती है तो आप इसको आकर के ब्रह्मा कुमारी सेंटर पे और गहराई से समझ सकते हैं ये कहना क्या चाह रहे हैं। आपका दिन शुभ हो, आप सुखी रहें, स्वस्थ रहें। ओम शांति।